नमस्कार, मैं हूं Abhay Kumar. आप देख रहे हैं अपना खास कार्यक्रम Bihar Samachar. Bihar Samachar में खबरें बिहार की, बातें बिहार की, देश दुनिया की तमाम खबरें जिसे आपको जानना जरूरी है। Bihar Samachar में हम खबर लेते हैं सत्ता के गलियारों से, पंचायत के गलियों से और गांवों के चौपालों से, जो आपको रखता है अपडेट। तो Bihar Samachar में हम पहले बिहार की राजनीतिक हलचल की बात करते हैं। तो दावा यह किया जा रहा है आरजेडी के तरफ से कि जदयू के सत्रह विधायक टूट जाएंगे, फ्लोर टेस्ट में हम उन्हें हरा देंगे। वहीं के के पाठक ने दूसरे चरण के जो नियोजित शिक्षक पास हो चुके हैं बीपीएससी टू में, उनके लिए एक बड़ा गाइडलाइन जारी किया है। वहीं अमित शाह भाजपा विधायकों को का लेंगे क्लास और फ्लोर टेस्ट से एक दिन पहले उन्हें बुलाया है गया में। अन्य खबरों पर नजर डालें तो मुख्यमंत्री Nitish Kumar Pm Modi और अमित शाह से मुलाकात के बाद मुलाकात के बाद कहा है कि हम सीट शेयरिंग पर बात खुद करेंगे। पटना लौट गए हैं सीएम Nitish Kumar. फ्लोर टेस्ट पर बोले चिंता मत करिए, सरकार में सब कुछ ठीक है। दिल्ली में पीएम मोदी, अमित शाह और अपने सांसदों से मिले हैं। सीएम Nitish Kumar दिल्ली से पटना लौट आए हैं, आपको पता चल गया होगा। पटना लौटने पर Nitish Kumar ने कहा सरकार में सब कुछ ठीक है। फ्लोर टेस्ट पर कहा कि चिंता मत कीजिए। और दिल्ली में दो दिनों में उन्होंने पीएम मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, जेपी नड्डा से मुलाकात की। लाल कृष्ण आडवाणी से मिलकर उन्हें भारत रत्न मिलने की बधाई दी। गुरुवार को दिल्ली में अपने सांसदों से पार्टी कार्यालय में मीटिंग की। इधर दिल्ली में राज्यसभा सांसद रामनाथ ठाकुर ने कहा कि हम लोग सीएम Nitish Kumar से मिलने आए थे, मिल लिए। उन्होंने कहा कि मीटिंग में सीट शेयरिंग पर कोई चर्चा नहीं हुई है। वहीं सांसद कविता सिंह ने कहा कि एनडीए के साथ हम लोग पहले से ही हैं, कितने सीटों पर लड़ना है इस पर अंतिम निर्णय Nitish Kumar लेंगे। इससे पहले Nitish Kumar भाजपा के वरीय नेता लाल कृष्ण आडवाणी से ए, मिले और उन्हें भारत रत्न मिलने पर बधाई दिया है। और बीजेपी विधायकों को कहा गया है कि आप जल्द ही गया पहुंच जाइएगा। फ्लोर टेस्ट से पहले लौट लौट लौटेंगे पटना और गया पहुंचने का उन्हें आदेश दिया गया है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह देंगे ट्रेनिंग। बिहार विधानसभा में फ्लोर टेस्ट से पहले कांग्रेस के बाद भाजपा अपने विधायकों को सुरक्षित स्थान पर भेज रही है। पार्टी हाईकमान की तरफ से बीजेपी के सभी विधायकों को 10 फरवरी तक गया पहुंचने का निर्देश दिया गया है।
दो दिनों तक सभी विधायक गया में रुकेंगे। फ्लोर टेस्ट से एक दिन पहले ग्यारह की शाम पटना लौटेंगे। बारह फरवरी को बिहार विधानसभा का बजट सत्र शुरू हो रहा है। उसी दिन पहले विधानसभा अध्यक्ष के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पेश किया जाएगा। इसके बाद एनडीए सरकार का फ्लोर टेस्ट होगा। इसको लेकर सियासी गलियारों में अटकलों का बाजार गर्म है। अमित शाह विधायकों को ट्रेन <clears throat> ट्रेनिंग देंगे, यह बात साफ हो गई है। भाजपा के कोई नेता फिलहाल इस मामले पर ऑफिशियली कुछ बोलने से बच रहे हैं। ऑफ द रिकॉर्ड एक विधायक ने गया जाने की पुष्टि की है। उन्होंने कहा कि गया में लोकसभा चुनाव को लेकर प्रशिक्षण होना है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह वर्चुअल संबोधित करेंगे। और वही भागलपुर से बड़ी खबर आ रही है। भागलपुर में आईटी रेड नोट गिनने की मशीन भी बुलाई। आईटी की रेड पर ही है भागलपुर में जमीन कारोबारी के घर छापा। पटना में भी उर्मिला इंफोटेक के दस ठिकानों पर कार्रवाई किया गया है। भागलपुर में गुरुवार को इनकम टैक्स की टीम ने जमीन कारोबारी शंकर यादव के ठिकानों पर छापेमारी की। शंकर यादव बरारी थाना क्षेत्र के हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी में रहते हैं। फिलहाल अधिकारी कुछ भी बोलने से परहेज कर रहे हैं। इधर टीम ने नोट गिनने की मशीन भी मंगवा लिया है। अगर इस बात करें तो उत्तराखंड के सीएम धामी लगातार कुछ न कुछ नया कर रहे हैं और उन्होंने जैसे यूसीसी लागू किया है, उसके बाद एक अवैध मदरसे पर बुलडोजर चलवा दिया है। हल्द्वानी नगर निगम ने अवैध मदरसों को बुलडोजर से गिराया। गुस्साए लोगों ने पथराव आगजनी की। एसडीएम पुलिस घायल। दंगाइयों को देखते ही गोली मारने का आदेश दिया गया है। उत्तराखंड के हल्द्वानी नगर निगम ने शहर में बने एक मदरसे को गुरुवार को बुलडोजर से गिरा दिया है। यहाँ नमाज पढ़ने के लिए एक बिल्डिंग बनाई जा रही थी, उसे बुलडोजर से गिरा दिया है। बिल्डिंग गिराए जाने से गुस्साए लोगों ने नगर निगम की टीम पर हमला कर दिया। उपद्रवियों ने बनफूलपुरा थानों को थाना को चारों तरफ से घेर कर पथराव किया, कई गाड़ियों को जला दिया, ट्रांसफार्मर में भी आग लगा दी। इससे इलाके में बिजली सप्लाई ठप हो गई। डीएम ने बन मलफूरा बनफुलपुरा में कर्फ्यू लगा दिया है और दंगाइयों को देखते ही गोली मारने का आदेश दिया है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा है कि अतिक्रमण कोर्ट के आदेश पर हटाया गया है। मौके पर पुलिस और केंद्रीय बलों की कंपनियां भेजी जा रही है। जिन लोगों ने हमला की और आगजनी की है उसकी पहचान कर सख्त कार्रवाई की जाएगी। और इधर पटना की राजनीति गरमा दिया है उप मुख्यमंत्री Smrat Chaodhary ने। Smrat Chaodhary बोले, एक दिन बीजेपी भी अपनी सरकार बनाएगी। Smrat Chaodhary का यह बयान को लेकर तरह तरह के सियासी अटकलें लगाई जा रही है। जंगल राज खत्म करने को लेकर नीतीश ने किया समझौता। भ्रष्टाचारी ले रहे नौकरी देने का क्रेडिट। Smrat Chaodhary ने लगातार राजद पर और Tejasvi yadav पर हमला बोला है। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष और डिप्टी सीएम Smrat Chaodhary ने कहा है कि बीजेपी लंबे समय से गठबंधन करते आई है, इसका पालन भी करती है, लेकिन हमारा जो संकल्प है उसे हम जरूर पूरा करेंगे। बिहार में बीजेपी एक दिन सरकार बनाएगी। डिप्टी सीएम ने कहा है कि नौकरी देने का क्रेडिट भ्रष्टाचारी तेजस्वी लेना चाहते हैं, लेकिन वे बिहार के युवा को बताएं कि बचपन में ही करोड़पति कैसे बन गए। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद का नाम लिए बिना कहा कि पहले कहा हमारी पत्नी को मुख्यमंत्री बनाओ, फिर कहा मेरे बेटे को मुख्यमंत्री बनाओ, हमा, हमारा दूसरा बेटा हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बनाओ। वहां आरक्षण का लाभ सिर्फ परिवार को दिया जाता है। गुरुवार को बिहार बीजेपी की ओर से पटना में श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल में धन्यवाद सम्मान संकल्प समारोह को का आयोजन किया गया। इस मौके पर उप मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री Smrat Chaodhary, विजय कुमार सिन्हा और मंत्री प्रेम कुमार को सम्मानित किया गया है। और इधर राहुल गांधी ने नरेंद्र मोदी के जाति पर लेकर हमला बोला है। राहुल गांधी ने साफ कहा है कि नरेंद्र मोदी ओबीसी में पैदा नहीं लिए हैं, वे गुजरात में के तेली जाति से हैं और तेली जाति को 2000 में भाजपा ने ओबीसी में शामिल किया था। राहुल गांधी की भारत न्याय यात्रा गुरुवार को उड़ीसा के छत उड़ीसा से छत्तीसगढ़ के रायगढ़ पहुंची। यहां राहुल ने कहा, मोदी जी पार्लियामेंट में कहते हैं कि ओबीसी वर्ग को भागीदारी की क्या जरूरत है, मैं ओबीसी हूं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप लोगों को भयंकर बेवकूफ बनाया जाया है, बनाया जा रहा है। नरेंद्र मोदी ओबीसी नहीं है क्योंकि मोदी ओबीसी में पैदा नहीं लिए हैं। गुजरात में भाजपा के शासन के दौरान 2000 सन में तेली जाति को ओबीसी में शामिल किया गया था। और इधर बीपीएससी के अध्यक्ष अतुल प्रसाद और के के पाठक को लेकर छात्रा ने बहुत बड़ा सवाल खड़ा कर दिया है। अब छात्रा छात्रा ने पूछा है, सिविल सेवा क्यों चुना, बीपीएससी अध्यक्ष मेरी बुद्धि मारी गई थी। जब छात्रा ने पूछा है कि आप सिविल सेवा क्यों चुने, तो बीपीएस बीपीएससी अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने कहा कि मेरी बुद्धि मारी गई थी, खमियाजा तो मुझे भुगतना है। के के पाठक को लेकर भी कई खुलासा किया है। और छात्रा से जब इंटरव्यू हुआ, इंटरेक्ट हुआ, तो छात्रा का पहला सवाल यह था कि आपने आईआईटी में ऑल इंडिया नाइन्थ रैंक आने के बाद भी सिविल सेवा को क्यों चुना? बीपीएससी अध्यक्ष अतुल प्रसाद बोले, यह मेरी बहुत बड़ी गलती थी, गलती का खामियाजा मुझे ही भुगतना है। यह बातें जो है गुरुवार को बीपीएससी कार्यालय में संवाद कार्यक्रम के दौरान कही गई है। और बीपीएससी अध्यक्ष अतुल प्रसाद का कार्यकाल 12 फरवरी को समाप्त हो रहा है। इससे पहले बीपीएससी कार्यालय में अभ्यर्थियों के साथ सीधा संवाद कार्यक्रम का आयोजन किया गया है किया गया था। बीपीएससी अध्यक्ष ने एक छात्रा से एक छात्रा ने पूछा कि आप आईआईटी में ऑल इंडिया नौवीं रैंक के आने के बाद भी सिविल सेवा क्यों चुना? हम तमाम अभ्यर्थी बीपीएससी की तैयारी कैसे करें? इसके जवाब में बीपीएससी अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने कहा कि मेरी बुद्धि मारी गई थी। आईआईटी में ऑल इंडिया रैंक नाइन आने के बावजूद मैंने सिविल सेवा में, मैं सिविल सेवा में आया। मेरी बहुत बड़ी गलती थी और गलती का खामियाजा तो मुझे ही भुगतना है। हर चमकने वाली चीज़ सोना नहीं होती। उन्होंने कहा कि अच्छाई बुराई हर जगह है, आप मन लगाकर काम करते रहे। अध्यक्ष ने कहा कि आपको एनसीईआरटी पर फोकस करना होगा। और इधर छात्रा ने इससे लेकर के के पाठक और अतुल प्रसाद पर भी जो चर्चा होती है कि यूपी के छात्र छात्राओं को मदद करते हैं के के पाठक अतुल प्रसाद, तो उस पर भी सवाल पूछ दिया। अतुल छात्रा ने पूछा कि हमें सुनने को मिलता है कि मैं आ, खुद अतुल प्रसाद बोलते हैं कि मैं और और के के पाठक यूपी के छात्रों को मदद कर रहे हैं। तो अतुल प्रसाद ने कहा, ऐसा मुझे हमेशा सुनने को मिलता है कि मैं और के के पाठक दोनों यूपी के हैं, हम लोग यूपी के छात्रों की मदद कर रहे हैं। के के पाठक तो यूपी के हैं, लेकिन मैं प्रॉपर पटना का रहने वाला हूं। मैंने पटना से ही स्कूल की पढ़ाई की और पटना साइंस कॉलेज में अपना ग्रेजुएशन किया है। ऐसा हमेशा सुनने को मिलता है। मैं बिहार के बारे में नहीं सोचूंगा तो पहले मैं यह बता दूं कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और वहीं टीआरई वन में चयनित टीचरों के लिए शिक्षा विभाग का आदेश जारी कर दिया गया है। इस्तीफा मंजूर होने के बाद ही दूसरे चरण में योगदान सभी डीईओ को पत्र लिखा गया है। शिक्षा विभाग की ओर से बिहार लोक सेवा आयोग से चयनित शिक्षकों के लिए अहम दिशा निर्देश जारी हुआ है। इस संबंध में अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने निर्देश दिया है कि माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव ने सभी जिला पदाधिकारी को इस इस संबंध में उनके विचार, उनके के के पाठक के आदेश की चिट्ठी उपलब्ध करा दी है।
के के पाठक ने साफ कर दिया है कि टीआरई वन में जो शिक्षक में चयनित हुए हैं और कहीं न कहीं योगदान दे चुके हैं, अगर उनका टीआरई टू में भी चयन हो गया है और उन पहले नौकरी छोड़ना चाहते हैं तो सबसे पहले उन्हें अपना इस्तीफा देना होगा और इस्तीफा मंजूर होने के बाद ही दूसरे जगह योगदान दे सकते हैं। तो यह बहुत बड़ा फैसला सुनाया है, बहुत बड़ा आदेश निर्गत किया है के के पाठक ने और इसे अब पालन सख्ती से पालन करना होगा। वहीं उप मुख्यमंत्री विजय कुमार सिन्हा सभी आवंटित विभागों का कार्यभार ग्रहण किया। विजय सिन्हा बोले, श्रमिकों और युवाओं के लिए बेहतर काम होंगे, अवैध खनन रोकने को सरकार पूरी तरह गंभीर होगी, किसानों की आमदनी बढ़ाना प्राथमिकता है। वहीं डॉक्टर प्रेम कुमार बोले, आपदा के समय त्वरित काम होना चाहिए। और इधर केंद्र की सत्ता में बैठे लोग खुद सत्ता में आने का दावा कर रहे हैं। जगदानंद बोले, यह लोकतंत्र का अनादर है, जनता ही कि, किसी को प्रधानमंत्री बनाती है और हटाती है। राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने कहा कि जनता के पास वह ताकत है कि किसी को भी प्रधानमंत्री बनाती है, किसी को हटाती है, लेकिन आज केंद्र की सत्ता में बैठे लोग स्वयं अपने स्तर स्तर से सत्ता में आने का दावा कर रहे हैं। यह लोकतंत्र का अनादर है। और वहीं इंडी गठबंधन में लगातार भगदड़ जारी है, रह जाएंगे राजद और कांग्रेस, राजीव प्रसाद रूड़ी का बयान है। और इधर राजीव रंजन राष्ट्रीय जदयू के राष्ट्रीय प्रवक्ता राजीव रंजन का बयान है। और विपक्ष में आत्मविश्वास का अभाव, लोकसभा चुनाव में कोई चुनौती नहीं, यह भाजपा का मानना है। और वहीं एससी एसटी से के ज़्यादा ज़्यादा पिछड़ों का कोट, को कोटा के अंदर कोटा देने के पक्ष में है केंद्र सरकार। केंद्र सरकार एसटी एसटी से से ज़्यादा एससी एसटी से ज़्यादा पिछड़ों को आरक्षण देने के पक्ष में है। और वहीं एक सौ चौंसठ करोड़ की अवैध वसूली पकड़े लोगों के पास से ईडी से जुड़े दो सौ से ज़्यादा दस्तावेज मिले हैं, तो यह ईडी की यह सफलता है। वहीं पाकिस्तान में चुनाव समाप्त हो गया है। तो दोस्तों, यह थी वो तमाम खबरें जिसे आपको जानना जरूरी था और इसी तरह से खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। आप तक यह वीडियो पहुंचाने में हमारे कैमरे के पीछे हैं रिद्धि और टेक्नीशियन सिद्धि। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।